तो स्वागत है सभीका तो सबसे पहले तो MP Sports की तो शुरूबात करी रहे हैं इन सबसे पहले एक विशेश बात है जो आप लोगों से सुननी है मुझे बतानी नहीं है आज विशेश क्या है आज विशेश यह कि 21 फरवरी है और 21 फरवरी को आप लोग हर वर्ष या प्रतिवर्ष क्या मनाते हैं अंतर राष्टी मात्री भासा दिवस के रूप में मना रहे हैं तो यह किसके सोजन्न से मनाया जाता है और कव से मनाया जाता है यह आपसे मेरा प्रस्न है मनाया जाता हो गा कि हां यह जो प्रेरित है कहींária कहीं वह बांगलादेश्यों पहले तो नहीं था लेकिन प्हले पूरी पाकिस्तान अम लोग कहा करते थे यह ऐसा कहले आज के बांगला देश के बलेदान के बजे से हम लोग मात्री भासा दिवस क के रूप में को मना तो इसके पीछे मनाने के लिए जो स्वजन बात कर हैं किसके द्वारा है तो आप बताएंगे कि यूएन के दौर्ट किया गया है सहमती दी गई है 1999 में इसमें कहा है कि हम प्रतिवर्ष 21 20 savior को क्या मनायेंगे मात्रि भासाओं दिवस के रूप में मनाएंगे लेकिन 2008 से आप लोग से विद्धानिक ठीक है झात कि दुनिया में बहुत सारी भासाय यह तो हम जानते हैं अपने देश abord में भी बहुत सारी भासाओं बोली समझेगा उसने अपने संसकार को छोड़ दिया अपनी संसक्रती को छोड़ दिया सब कुछ कुछ को सकता है मतलब यह हुआ कि उसका खुद का अस्तित्त्व खत्म हो सकता है कव जब उसकी मात्री भासा अपनी छोड़ चूखा है तब कि वह bearing कि पात मैं हमेशा प्रात्मिकता अपनी मात्री भासा को देता हूं विस्कों नहेंग्रे जी अपने विसाय के बारे में जो हमें चर्चा करनी है तो मद्य प्रदेश के sports की बात की जाएगी तो यह आपके अब यह समझेगा कि exam के हिसाब से बहुत important चीज रहेगी हो सकता है कि एक से दो प्रसन आपके परिक्षा में बने ऐसा हो ही सकता है अन्यवार है कुछ नहीं है नहीं सोचो के दो तिन कुछ या एक दो कुछ या से आएंगे। आने को तो यह कि तीन चार कुछ ज़ा जा तो कोई बड़ी बात भी नहीं होगी। ठीक है समझते हैं बहुत अच्छी अच्छी बात हैं तो सबसे पहले हम लोग बात ये करेंगे कि मद्दे परदेश में जो खेल की शुरू बात है या जो बात की जाए कि ये जो खेलों की हम ऐसी क्या आवशक्ता आन पड़ी कि हमें खेलों के वारे में भी पढ़ना पड़ है एसी क्या आवशक्ता कि हमें खेलों आ पड़ें हमें पढ़ना पड़ रहा है यह वह जिनमें बच्पन में हमारे माता पिता हमें खेलने नीं देते थे हूं और अब यह वही खेल है जिनको अब बैठा के पढ़ाया जा रहा है ऐसा ईन बिगत समय में क्या हुआ कि यह न हाँ साही है ये ठीक है कि आप सारे रिक रूप से और मानसिग रूप से स्वस्त रहें फिट रहें इसलिए का जा रहा है कि आप खेलों की तरफ रुजान बढ़ाएं एक अच्छी सी बात बताएं जीके की बात है जन्नल नोलेज की बात है कि आपके मामा सरी ने क्या किया है एक जिसने इस्कूलों में एक क्लास अनेवारे कर दी कि वो क्लास किस रूप में रहेगी इस्पोर्ट के रूप में रहेगी ये बात याद रखेंगे ये आपकी 2008 के आसपास से हुगा है उस समय आपके साथ सिवराज सिंग ही सीम थे थे क्या हैं मतलब थे उस समय तो आप याद रखेंगे कि मद्देपरदेश ऐसा पहला राज बना अच्छा ऐसे तो अच्छी बात है कि आपका राज ऐसे कई आंकडों में पहली बार रहेगा क कई सारे काम आपने पहली पहली बार किये हैं यह बात हम यहां से याद रखेंगे तो कभी ऐसा प्रस्ण पूछ ले हैं तो सिंपल क्योंकि मैं तो यह कहता हूं साब एक क्लास क्यों आप कभी सरकारी स्कूल में चक्कर लगे तो जाईएगा जो मतलब मोस्ट अच्छे साब ने मुख्यमंत्री साब ने ऐसा तो नहीं कहाता कि सभी लोग खिलेंगे यह का अच्छा इसलिए यहां पर आप देखेंगे कि आपने सुना होने से फिजीकल एजूकेशन वगेरा में अब हर एक टीचर को यहां पर पॉइंट किया किया जाता है तो वह बच्चों को क पुरानी विवस्ताओं के क्यों कि हम जिसे हम पढ़ा पा रहा है यह आप पढ़ा पढ़ा के आते तो फर मैं क्या करता है मेरा रोजगार चला जाता है हम कि तो चलेगा तो देखते हैं यहां से तो आप याद रखेंगे मध्यपरदेश ऐसा पहला मध्यपरदेश आपका पहला एसा राज बना जो क्या कर रहा है खेलों के लिए उसने इसकूलों में एक अनिवार समय बना दिया पिरेड बना दिया कि एक अक्षा जरूर स्पोर्ट की लगेगी लगेगी चलिएगा तो हम लोग यहां से सीधे सीधे सुरू करते हैं मध्यपरदेश में जो आदनी को आप क्या दे सकते क्रेडिट दे सकते हैं वो हैं यह मतलब इनकी देन है ठीक रहा चलो यह आए कि हलंके ऐसा नहीं कि इनके द्वारा ही हमको खिलों के बारे में जानकारी दी गई ऐसी बात नहीं है हमने बलकि इनको कई सारे खेल से काय है लेकिन बस यह कि यह थोड़े स सारे खेलों की सुरुवात इनके द्वारा विवस्ते तरीके से करवाई जाती है तो हम देखते हैं कि आपके मद्य परदेश में जो खेल कूंद का यानि कि जो खेलों का प्रारंब होता है वो क्रेडिट हम किसको देते अंग्रेजों को देते हैं और देखेंगे कि यह जो परदेश में डफरिंस सराएग है कहां है कौं है अजरी पीछे वह रहता है है क्लिपेडम कन अग्यार नहीं हैं कि सर्माने वाली कोई तो यह कहां हां और को और डबी बटए जो बिल्कुल कर दुप्रिंस राइनार कि यांद रखो मतलब यह वा कि ये आपके छेत्र मैं आते थे आपको बिना बताने आते थे झाथ जाए gefunden Account राजा राज इसने सडकों के किनारे कई परकार या कई संख्या में सराय बनाए थे सेरसा सूरिन है तो यह वही सराय मतलब रुकने या ठहरने का इस्थान जापे आपके यह डफरेंस आप ठहरा करते थे एक और कुछन है कुछ सेंसस या जनगड़ना से लेकर के कुछ है क्या यदि बात की जाए कि डफरेंस आपने मध्यपर्देश में जो बिवस्तित तरीके से खिलों की सुरुवाद कर रहे हैं वह कहां से की गई थी 17 से 17 से और कौन सा खेल है तो आप बताएंगे लॉण टैनिस कौन सा खेल से सुरुवाद की तो आप याद रखेंगे लॉण टै और कहां से करवाते हैं तो आप बताएंगे सतना से करवाएगे आप पूछेगा कि बताएं मद्धे परदेश में डफरिन के समय में कौन सा खेल से इन्होंने बैधानिक तरीके से सुरूआत करवाई तो लोन टैनिस आंसर कर देंगे ठीक है ये तो ठीक है अब पूछेगा है 1885 तो हम याद रखेंगे कि साब इस समय तो आपकी कांग्रेस पार्टी की स्तापना कर दी गई थी या हुई थी उसी के कुछ समय बाद इन्होंने यहां से 1888 याद रखेंगे कि आपके एक टैनिस कोट यानि कि लोन टैनिस कोट की स्तापना की थी तो ये अच्छा समय में यह नाम याद रहेगा तो तो आपको ज्यादा समस्या नहीं आएगी कि 1885 में कॉंग्रेस की स्तापना करवाई थी उसके तीन वर्स के बाद में यह क्या करवा रहे हैं लोन टैनिस कोट की स्तापना करवा रहे हैं कहां पे सतना में तो यह पॉइंट आप यहां से य चेत्र था वो आपका क्या है इंदो और चेत्र संबंदित रहे गा तो आप देखेंगे कि ये राजा महराजा है करतब कानुन बनाई परिजाए के लिए कुछ बैतर तरीके सार्म कानुन क्रंदा restor सभी है 1928 से कब से 1928 से आप देखो पहला प्रस्ण आएगा कि जो आपके सिवरा सिंग चौहान ने आज किया है जो काम सिवरा सिंग चौहान ने आज किया है माने 2008 लगबग 100 वर्स के अंतराल है थुड़ा वो तंतर रहेगा तो बो काम 1928 में हम लोग पहले ही कर चुके थे और किस राजा या किस राजबंस के समय में किया गया था तो होलकर राजबंस आप याद रखेंगे इनके द्वारा किया गया था कि इस्कूलों में फिजीकल एजूकेशन को क्या कर दिया था अनिवारी कर दिया गया था शारेरिक शिक्षा या खेल से सम्मंदे जानकारी वहां पर सिक्षकों के द्वारा उन छात्रों को दी जाएगी आप देखेंगे कि होलकरों ने तो खेर क्रिकेट को या खेल को खूब मह यह तो आप आंसर कर सकते होलकर क्रिकेट के लव ठीक है यह ठीक है नीटों इसके इसी का नाम हुआ करता था एक बात कोई अंतर नहीं है था हम देखें हैंगे चैसा कहने के ये दोनों मिल कर्कर नाम बदलेंगे और बिवस्तल प्रिके से खेलों की स्रुवाथ करेंगे, ठीक है, जब क्रिकेट की बात करेंगे तब हम थोड़ा सा आगे उनकी चर्शा करेंगे, चलेगा, आगे बढ़ते हैं तो आगे की बात याद रखेगा तो आप यहां से याद रखेगा कि मद्य प्रदेश में जो खेल क्रीडा परिशद है ठीक है इसको भंग करके आगे बात आएंगे कि खेल प्रादी करन की स्थापना आप याद एक और चलूए कि मद्य प्रदेश खेल क्रीडा परिशद को भंग करके उसके इस्तान पर आपने क्या बना दिया गया मद्य प्रदेश खेल प्रादी करन ठीक है यह बनेगा दो हजार ग्यारा में ठीक है बैसे तो इसकी स्थापना नाइंटी सिक्ष्टी में की गई थी 1960 में की गई थी किसकी आपके मद्य प्रदेश खेल प्रादीक्रड की 1960 में अब एक बात समझ ना कि 1960 में यह संगठन तो बना दिया गया फिर हमारे यहां क्या ट्रेंड है कि हम नाम के बदलाव में जादा कुछ विचार रखते हैं क्योंकि आप देखेंगे कि जिसकी जैसी कि ब्यवस्ता रहेगी वो अपने हिसाब से नाम रखेगा और मेरा भी मानना ये है आपने भी खूप रैक्टिकली देखा है जो सत्ता में होता है वो सक्ती मान होता है शीधिए बात है तो जो सत्ता में वो कुछ भी कर सकता है बादवायां की विचा़ आदमी परिशान रह होस्टा है तो यह जिस राज़ में होगा या जिस राज़ में Намाने मद्श 컨aina्व की बात करेंG तो इसकी अद्र रारेदय को नभाएगा खील मंत्री और या कि विजिया राजे से संबन देथा सीम राइचों कि तो तो अच्छा मैंने यह सूधरा राजे यह सूधरा राजे यह सूधरा अब देखो आगे इनका मुख्याला कहा है तो आप देखेंगे कि जितने भी संबेदन सील और्गनाइजेशन होते हैं उनके सब के हैड़कोरर कहा बनाए जाएंगे तो राजधानी में बनाए जाएंगे यह तो सिंपल सा कुशन है ठीक है चलेगा अब इसके आगे की बात द बात करेंगे आगे मद्देपरदेश की खिलों की और चर्चा बढ़ाएंगे यहां से कभी कवार कुशन बन सकता है तो पहले तो पहला प्रसन हमसे एक्जाम में यही पूछ सकता है कि बताईएगा कि इसका क्या होता है तो वर्ड एंटी डोपिंग एजनसी बात यह आती है कि हमको क्या ऐसी आवशक्ता अन पड़ी कि यह संगठन या संस्थान बनाना पड़ा तो आप एक इसके पीछे चोटी सी कहानी याद रख सकते हैं वो कहानी यह है कि यहां इसकी स्तापना तो हमने 1999 में की क्य हुआ 1990 के बाद जितने भी राष्टी या अंतर राष्टी खेल होंगे अपन तो इंटरनेशनल की बात करते हैं जितने भी इंटरनेशनल स्पोर्स के और्गनाइज किये गए खेलों का आयोजन किया गया उसमें कुछ देशों के खिलाडियों ने बहुत जादा मात्रा में अपने मेडल के ग्राफ को बढ़ा दिया इतना जादा ग्राफ बढ़ा दिया कि जैसे माना कि एक चोटा सा अधारण समझेगा कि एक ऐसा व्यक्ति जिसको किसी भी प्रकार की ज्यान की जानकारी तो है यह नहीं और वो बिचारा मानो कि SDM बना बैठा है या DSP बना बैठा इन से पूछो क्यों मद्य परदेश में कितने जिले हैं इनकी होंगे सत्तर असी इन से पूछा कि यह बताईएगा कि सम्मिधान की आठवियान सूची क्या कहती है बनी कि आठवी तो नहीं पता 25 भी याद है पूछ ले मतलब कुछ ऐसे भी लोग अब ऐसे व्यक्ति को अमने डारेक्ट सेलेक्ट करा दिया पी सी से और आपने उसको सेकिंड ग्रेड का अधिकारी बना दिया तो अब या तो ऐसा हो कि जलो मेरे जैसा आदमी थोड़ा बहुत पड़ा लिखा है और आपके जैसे बहुत ज़्यादा पड़े लिखें आप जैसे बन्या तो कोई यही हुआ आपके रूस के साथ में रसिया के साथ में यही हुआ यूए से के साथ में तवाम देशों का एक मैडल गराफ बड़ी तेजी से बढ़ रहा और बो लोग भी मैडल आ रहे हैं जो कभी मतलब अच्छा प्रदर्शन नहीं करते थे तो अब कई स्पोर्ट्स और्गनाइजेशन जो इनके मदद में काम करती थी उनने सोचा यह बताओ यह लोग कैसे सलेक्ट कैसे हो गए इनकी जाच की जाए तो जाच की गई तो इनके सरीर में कुछ ऐसे उत्तेजक पदार्थ मिले कि जो कैसा भी सिंगल प्लाई आदमी मरा मराया कैसा भी हो उसको जरा वो नहीं कहते हैं कि गुटी पला दो विचारा आदमी सक्तिमान बन जाए तो अव ऐसी परस्तिती में उन सब लोगों की जाच की तो उनके रक्त में कुछ विसेस तथ या फैक्ट पाएगा जिसको अभी वो जानकारी में नहीं थे अब उन सब की के बारे हैं जिससे यह लोग क्या कर रहे हैं अपने खेल में बहतर प्रदर्शन कर रहे हैं यह लगवग मानिएगा दस साल तक एक सिस्थम चलता रहा उसके बाद निंद खुली अच्छा एक दम से तो निजानकारी होती है अपन सोच रहा होगा लेकिन अब पता चला कि सब लोग कठे ना रहा है कटो भी तना जाद जा रहा ठीक है तो अब ऐसी परस्तती में अब यहां पर क्या किया गया एक और्गनाइजेशन बनाए जागा एक संस्थान बनाए गया जिसको काम दिया गया कि आपका ये काम रहेगा निगरानी करने का जाच करने का कि कौन सा पिलियर क कौन सा खिलाड़ी यदि इमांदार अच्छा अब इसमें घाटा या परेशानी उन लोगों को है जो बिचारी इमांदारी से कई वर्षों से मैनत कर रहे हैं इन्होंने तो बढ़िया एक दम दोड़ते हुए चले गए आपने जैसे एड देखा होगा ना रेड वुल्ट कई विल्ट सारी चीज़ों का यड़ाता है और होता कुछ नहीं है मैंने सोचा साइद बास्त में कुछ था आसपास थी तो मैंने का साइज हो सकता हैarm 5 180 निकल जाए लेकिन मुझे लगा उस दिन मेरी regulate तो एससी परस्तती में कुछ नहीं होता मुझे तो कुछ लगा लगा ही निए बस बो क्या सारी चीजे इंगा पूरा उसमें इन सब कामों में मेंट़िटी का काम है बस और कुछ नहीं कि आपको ऐसा लग रहा है कि हमने बहुत पढ़ लिया है इस बार पेपर अच्छा जाएगा तो बास्तम में पेपर अच्छा जाएगा कोई दोराई वाली बात नहीं अब ऐसा नहीं कि पढ़ई कैसा याद रखेंगे कि स्पोर्ट्स के छेतर में कोई 19 बर्स का बालक खेलेगा या कोई प्लियर खेलेगा वो मैडल जीतेगा इसमें दौराइवाली बात नहीं है क्योंकि उसमें बहुत काविलियत है वो चमता है कि वो मैडल ला सकता है लेकिन पता चले कि सब 99 साल का विया बनाया संगठन बनाया इनकी जाज करने के लिए साफ तो मैं ऐसी तागत आ गई आपके पास ऐसी कौन सी सकती आगी कि आप गोल्ड मेडल ला रहे हो तब इनकी जाच की जाएगी और इनकी जाच की जाएगी बलड से यूरिन से अन्संस तरीके से की जाती है कभी पूस्ता है एड़ कॉर्टर बता दीजेगा आप इनका तो आप इनका हैड़ को वाटर वताएंगे कानाडा मॉंट्रियल और यह किस इंड़स्ट्री के लिए फेमस है किस के लिए ओटो मॉवाइल कागज के लिए फेमस है और यहांके जो प्रसिडेंट या अध्यक्ष रहेंगे उनक पुरा हिसाब किताब के लिए रखते हैं तो ये बात भी आप याद रखेंगे यहां के बरतवान में चेर्मेन या अध्यक्ष कौन है तो आंसर कर देंगे आप बिटोल्ड बांका तो आप से जो कुछन पूछेगा वो पहला हो सकता है कि फुल फर्म से पूछ ले बैसे नही है विटोल्ड बांका तोल्ड माने पुराना और पुराना हिसाब किताब बांका नहीं छोड़ते हैं ये इसका वाड़ा का काम है ये वादा रहा क्या वादा रहा कि तोल्ड माने जो पुराना है उसको हम किसी परकार का कोई भी हिसाब किताब बांकी नहीं छोड़ेंगे तो टोल्ड हैं कौन से टोल्ड हैं विटोल्ड वांका क्या नाम है विटोल्ड वांका ठीक है अब देखो ये तो खेर कुछ नहीं आगे की बात देखो अब हम बात कर लेते हैं कि इनका जो मुख्य काम क्या है आपको पता है ये खेल जगत में ड्रग से उपियोग के बुरु पुझा कहां से आई उसका क्या सोर्स है ठीक है तब आगे चल करके हम यहां पर एक वाड़ा और्गनाइजेशन बनाया और 1999 के बाद से लगातार क्या कर रहा है काम कर रहा है ठीक है चलेगा अब आजाओ अपने पर जब बात करेंगे इंटरनेशनल लेवल पर पूछता है वैश्विक तर पर पूछता है तो बाड़ा अंसर करदेंगे और जब अपने राश्टी स्थर पर पूछेगा तो नाड़ा अंसर करदेंगे आसानी से फुल फॉम याद रख लेंगे नेशनल एंटी डोपिंग ऐजेंसी सरलता सा याद अपना कव हुई तो आप याद रखेंगे 2005 में अब अंतर समझना जब पूछेगा बाड़ा से पूछता है कि बाड़ा किस्ता अपना कव हो रही है तो आपने 1999 याद रखा तो भी भारत आने में थोड़ा बहुत समय लगेगा हमने 2005 में इसकी शुरुबात कर दी और मैंने आ आप पूछए गा इसके महा निदेशक हैं आपके डारreқ्टर जनलвор जो है वो कौन है तो महा निदेशक याद रखेंगे इनका नाम है सिद्धार सिंग्ग लोंग जाम अ सिद्धार्त सिंग्ग याद रख सकते या आप और अच्छा त्रीकटा से याद रख सकते लोंग ज इनको इससमय महानिदेसक बनाए गया है यह कौन है युवा कारिकरम और खेल मंतरालाय में यह संयूक्त सच्प हैं और नाम क्या है लॉंग्जां तो आप से क्या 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 पूछेगा दोनों को एक साथ देख लीजेगा हमसे बाडा की बात की जाएगी तो आप बाडा की स्तापना क्या बता देंगे उनिस सो निन्या नोवे ठीक है अप पूछेगा यह बाडा की बात लुए दो हजार पांछ ठीक है फिर पूछेगा byडा का हेड़कोर्टर बता दें कनाडा का मोंट्रियल सहर और हम नाडा की बात करेंगे तो नई दिल्ली है फिर पूछेगा कि यहां के चेर्मेन अध्यक्ष कौन है माने देशा कौन है शिदार सिंग लोंगजाम और यहां पे कौन है वी टोल्ड वांका ठीक है आप ये सारी बातें याद रख लो काम बन जाएगा आप लोग मुझे नहीं लगता कि करेंट नहीं पढ़ते होंगे सब पढ़ते हैं तो बताओ कि कौन सी ऐसी एंटी डोपिंग एजनसी थी जो पिछले बर्स चर्चा में रही थी जापान की क्यों टोकियो लोंपिकी बज़ेशन नहीं कि क्या हाँ डोपिंग एजनसी किस द हाँ तो रूस की चर्चा में रही थी 2021 में आप से कभी पूछ है कि ऐसा ऐसी कंट्री जो अपने नाम से इसवार बने 2020-21 के टोकियो में सामिल नहीं हुई तो याद रखेंगे रसिया इसवार अपने नाम से नहीं खेला और रसिया ने जितने भी मेडल जीते हैं वो रसिया जो आगे समझते हैं तो रसिया की जो एंटी डोपिंग एजनसी है उसके नाम से रसिया के कुछ खिलाड़ी सामिल हुए थे या participate किये थे किसमें olympic में क्योंकि रसिया के पूरे खिलाडियों पर या रसिया की olympic committee है उसने अपने खिलाडियों पर उसमें उनके बलड में कहे ले या उनके सरीर में कुछ ऐसे साक्ष पाए गए कि उन्होंने किसी परकार के नसे या किसी परकार के उत्तेज़क पदार्थों का प्रियोग किया तो इसके लिए उन्हें पर वेन लगाया गया है ठीक है तो यह बात हम ज़रा यहां से समझते हैं आरोशी की बात करते हैं तो आप याद रखेंगे रशियन ओलंपिक कमेटी है य ऐसा प्रस्ण पूछ सकता है तो आंसर कर देंगे आरोशी के नाम से रशियन ओलंपिक कमेटी के नाम से पाटिशिपेट करेगा ठीक है अब देखना कभी प्रस्ण पूछे सरल करेके पूछेगा अपने को कठें लगेगा कि ऐसा देस जिसका जंडा उस ओलंपिक में नहीं फराया गया तो रूस फिर पूछेगा कि ना राष्टगान सामिल किया गया यही होता है बहिसकार यही होता है बहिसकार नहीं कहते है उनका समाज से बहिसकार कर दिया गया अब बता और कितना बहिसकार करें किसाब ना तो तुम्हारा नाम ले रहे ना तुम्हारा जंडा तो चोड़ो जब आप क्या कर रहेंगे मार्च पास्ट करोगे ना मार्च पास्ट करेंगे तो द्वजगी आवशक्ता पड़ती है कि नहीं बिना द्वजगी तो नहीं हो सकता अब रसिया के खिलाड़ी वो उनके हाथ में एक इस प्रकार से फ्लैग पकड़ा दिया गया जि कहते हैं तो बस समझेगा जब चीजें बेटिंग में रहती किलियर नहीं होती तब आरेसी लग जाती है और विचारे रूस पर आरोसी लगा दिया ठीक है अब विचारे का जंडा भी हटा लिया उस फ्लैग पर एक विचारे देशी टाइप का कोई तक्ती टाइप की सरचन नहीं किया वो कौन है वो रूस है ठीक है लेकिन याद रखें किस नाम से पार्टिशिपेट कर रहे हैं तो आप बता देंगे वो और ओसी के नाम से पार्टिशिपेट कर रहा है ये इनकी ओलंपिक कमेटी का नाम हो गया तो ख्राडियों जो दौरा जितने भी मेडल जीते किया गया और इसमें क्या पॉजिटिव पाय जाने के कारण इनको पनिस किया गया दंड शरूप इन पर वेल लगा दिया गया वो तो क्या है कि कई लोगों ने सिफारिस कर दी नहीं तो ये बीस और 21 का तो टोक्यो ओलाम्पिक खेल भी नहीं पाते वो तो ये कि कुछ भले लोगों ने का कि चलो कोई बात नहीं है इनको कुछ ऐसा मौका दे दो जिससे इनके कुछ खिलाडी पार्टिशिपेट कर जाएं तो इनके लिए एक बिकलप तयार कर लिया कि तुम्हारा नाम बेकार है तुम्हारा जंडा नहीं प्रियोग करेंगे तुम्हारा राष्टर गाना प्रियोग नहीं करेंगे डाशिपेट करेगा तो यह सिंपल सा पॉइंट है आप लोग याद रखेगा हो सकता है पेपर में पूछ ले अच्छा सा फैक्ट बन सकता है इसमें कोई दोराय वाली बात नहीं है आगे चलते हैं कि यदि हमसे बात पूछता है कि खेल एवं युवा कल्यांड विभाग की इस्थापना म हो जाएगा डेट कम प्रफर करता है बर्स जादा पूछता है ठीक है लेकिन कुछ इंपोटेंट रहेंगे जहां पर हमें डेट भी याद रखनी पड़ेगी तो आप याद रखेंगे 1975 में क्या किया जा रहा है खेल एवं युवा कल्यांड विभाकी स्थापना की जा रही मैं तो यह कहता हूँ कि यदि आप लोग अधिकारी बन जाते हैं और एक आएक आपके मन में खेल भावना जागरत हो जाती है आप खेल की या किसी बिसेश खेल की समझ रखते हैं जानकारी रखते हैं तो मैं तो यह कहूँगा आप उस खेल में फर आगे से अगरसर हो तो लोग बाग आपकी तारीफ ही नहीं करेंगे यह काएंगे और अभी खेलने जाओगे ना तो गड़वड हो जाएगी सब कुछ तो आप जब हो जाए तो मैं तो यह कहता हूं कि किसी खेल की अच्छी समझ रखते हैं तो आप जरूर पार्टिशिपेट करिएगा सरकार आप क्योंकि सरकारी सदस बन चुके हैं ठीक है आपको सरकार पूरी पूरी बातों का ध्यार रखेगी इनको कब पहुचाना क्या पहुचाना और आप यहां पर दिमाख लगा सकते कोई बाल कोई बात नहीं है जैसे देखते ना रेलवे का जादातर डिपार्टमेंट के कई सारे करमचारी होकी में और रेसलिंग में बादवागी और भी खिल में ऐसी बात नहीं खूब अपना बहुत अ 2011 में ठीक है अब देखें आगे की बात करें क्रीडा पर्शन का गठन आपने 1960 में करा दिया और हम इसको पुनर्गेठित कर रहे हैं कब 2011 में ठीक है यह पॉइंट आप याद रखेंगे 1984 चीदो छोड़ो यह क्या यहां पर आप क्या 84 अगली बात देखो अब जैसे इसको याद रखो भारती खेल प्राधिकरण इसको हम लोग कहते हैं एस ए आई साई इस्पोर्ट अथोर्टी ओफ इंडिया अब यह बड़ा अच्छा संस्तान है यह पूरे देश में क्या करेगा खेल को और्गनाइज करने का काम करता है क्या क्या कुशन बनेंगे जरा समझेगा पहला प्रसंदेख्येगा कि साई से प्रसंदे क्या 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 सकते हैं पाहला में बताओ से करने के लिए ने जाती है तो उसके पता जी विचारे चौरी चुपके मिलने जाते हैं ध्यान करो का वह सीन कहा का था तो पंजाब तो बहुत बड़ा है लो द्यान को कई सारे अब यह बताओ एक्जेक्ट यह आप लोग बास्तों में फ्लिम पे ध्यान देते ने जैसे आज के लिए वीडियो चल लाए विनिके देखना यह वीड कुछ और है ठीक है अब याद रखेंगे आपका हेड़कॉर्टर कभी पूस्ता है तो यह आपका कहा हो गया न्यू देली में हो गया अब इसकी ट्रेनिंग कराएंगे पटे आला में यह नेशनल लेवल का है कि यह हम लोग क्या पढ़ रहा है नेशनल लेवल का पढ़ रह करें तो भारति खेल प्राधिकरण यानि कि साइश्पूट अथर्टी ऑफ इंडिया की बात करें हैं न्यू देली और ट्रेनिंग सेंटर का है पटे आला में क्योंकि याद रखेंगे इसका हेड़कॉर्टर का बन गया इसका हेड़कॉर्टर बनेगा पटे आला में तो य यह ट्रेनिंग सेंटर याद रखेंगे एक्जाम में पूछ सकता है क्योंकि दोनों चीजें अलग अलग हैं कहीं हेड़कॉर्टर है और कहीं पर क्या है ट्रेनिंग सेंटर है इस्तापना बर्स पूछता है तो 1984 याद रखो यह तो अपने आप याद हो जागा ना 84 के ख्याल है और इनका ट्रेनिंग सेंटर तो आप से सिंपल सिंपल कुछन पूछेगा कि बताएगा साई का हेड़कॉर्टर का है न्यू देली में साई संस्थान अपने एक राडियो की ट्रेनिंग कहां कराता है पटे आला में और साई की स्तापना कब हो रही है 1984 यह इतनी त आप बताएंगे भोपाल भोपाल नहीं पूछता पूछेगा कौन से गोरे गाउं गाउं भी कौन सा है गोरे गाउं ठीक है चलिएगा तो अब जड़ा समझना कि यदि हम देखते हैं कि आपके मद्यपरदेश में जो साई संगठन काम कर रहा है स्पोर्ट अथर्टी ऑफ अब लेकिन बैसे ही याद रखना जैसे अभी आपने नेशनलिस्तर का राश्टिस्तर का याद रखा है कि उनका हेड़कॉर्टर था उनकी राजधानी में अपना हेड़कॉर्टर है अपनी राजधानी में वो ट्रेनिंग कहीं और करा रहे हैं हम ट्रेनिंग वहां कराते ह क्योंकि अब जरा समझने ट्रेनिंग से होता क्या है बताना जरा ट्रेनिंग से होता क्या है ट्रेनिंग क्यों करा रहे हैं यह डारेक्ट खिलने पहुचा दू ना क्योंकि उनको ट्रेंड कैसे कराएंगे आप खिलाडियों को क्या बना रहे हैं धारदार बना रहे हैं धारद तो आंसर अपने आप छप जाएगा है दार में तो खिलाडियों को ट्रेनिंग दिला करके आप क्या कर रहे हैं उनको धार-दार बना रहे हैं एक दम्दार तरीके से खेलेंगे तो आप बताएंगे मध्य झुरद्यपरदेश का ट्रेनिंग सेंट्र का है है और धार्का एख चित्र याद रखो धार्का एक चित्र याद कौन सा पीठम पुर कहां है कि अधार में हैं और यह निजदीक और पास Κाहत jetzt सबसे हैं और साइद इसमें एसिया का सबसे बढ़ा का ट्रेक सेंटर बनाए गया तो याद रखेंगे वर कर, ट्रेक चैस्टन्य त्रेक याद रखो कार्चाहटर सबसे बढ़ा आपatorस दूसरा सबसे बढ़ा थो आप हां वह यहीं इसी के लिए तो आप याद रखेंगे एक और याद रखो कार टेस्टिंग ट्रेक जो है सबसे बड़ा आप एसिया का सबसे दूसरा सबसे बड़ा है तो वो आपके MP में बनाए गया है याद रखेंगे और पीथमपूर डेट्राइट के नाम से फैमस है ठीक और धार में आप एक और याद रख सकते हैं सिटी ओफ जो है मांड अब गड़ या मांड ठीक अब चलिएगा आगे की बात करते हैं यदि हम लोग आगे की चर्चा करते हैं तो मिलेंगे फिर कल नमस्कार धन्यवाद अच् miraculous विपना इसे दिए गाय को गड़ी आप एक पता जो ज्या है मैं धःे जिए भाने मरगे बादी यद्रेकर को लादाते हैं वादो सक्षित और रख वने वें वादा है वादव मुआयं पीणवादी मांगे का भास ही ऑसे Hun.